नमस्कार दोस्तों मैं हो सुनी पांडे स्वागत था अब सबका एक नई वीडियो में नव हाली में क्या हुआ कि रसियन फेडरेशन के जो डिफेंस मिनिस्टर है सरगोई सोईगू उन्होंने बातचीत करी भारत के डिफेंस मिनिस्टर राजनाज सिंग जी से तो उस बातचीत में उनका कंसर ये था कि जो युक्रेयन चाह रहा है एक डर्टी बम फोड़ना रसिया के आसपास हो सकता है वो युक्रेयन में ही फोड़े या रसिया के आसपास फोड़े ऐसा वो इसलिए करना चाहरा है और इसको dirty bomb इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि वो एक nuclear bomb ही होगा लेकिन बहुत जल्दबाजी में बनाया गया है इस वज़ा से उस पे control नहीं होगा जैसे होता क्या है कि nuclear bomb में भी एक control होता है कि जिस party ने भी उस bomb को फोड़ा है उसे ये पता है क कि इससे कितनी तबाही आने वाली है कितना ज़्यादा उसमें उसने uranium उसमें यूज किया है क्या या कितना ज़्यादा density के साथ में वो effect डालेगा लेंड्स पे या किसी मनुस्थ के उपर या कैसे भी करके वो कितना नुक्सान होचा सकता है इन सबका एक वेमाना होता है जो दागता है जो bomb बनाता है जो बिसफोर्ट करता है उसको इसका knowledge होता है dirty bomb के definition में यह कह सकते हैं कि वो एक ऐसा bomb है जो बनाने वाले को खुद भी नहीं पता है कि एक इस हिसाब से effect डालेगा human life पे या किसी की उपर कितना effect करेगा इस वज़ा से इसको dirty bomb कहा जा रहा है तो रसिया का concern यह है कि अगर वो dirty bomb में एक बार बिसफोर्ट कर देता है हमारे आसपास में या हमारे border areas में या वहाँ पे जहां पे हमने कबजा कर रखा है तो हमें retaliate करना पड़ेगा और retaliation में क्या होगा कि हमें भी tactical weapons होगेरा यूज करना पड़ सकता है तो यह concern था रसियन फ्रेडरेशन के जो defense minister है सरगोई सोईगू की वो भारत के defense minister रादनाज सिंग जी से साज़ा कर रहे थे यह telephone call थी तो उस पे ही बातचीत हो रहे थी तो रादनाज सिंग जी ने कहा देखो ऐसा है किसी भी side से nuclear weapons यूज नहीं होने चाहिए ना तो रसियन साइट से ना तो उक्रियनियन साइट से इंडिया का stance specular है कि nuclear weapon या कोई भी radiological weapons यूज होना जो human life का basic सिधानत है उसके against है तो रादनाज सिंग जी ने literally कहा है सरगोई सोईगू से कि the prospect of the use of nuclear और radiological weapons goes against the basic tenents of humanity इसका मतलब है कि basic सिधानत के खिलाफ होगा humanity के इस वज़ा से कोई भी nuclear weapon यूज ना करे और जल्द से जल्द जितनी जल्दी हो सके dialogue और diplomacy के जरिये इस सारे conflict का हल निकाला जाया और ऐसा कुछ ना हो कि जिससे nuclear weapon यूज करना पड़ जाया ये इंडिया का stance से रादनाज सिंग जी ने clear कर दिया है क्योंकि दिक्कत यह है कि एक बार अगर dirty bomb यूज कर लिया यूज ने रसिया के against तो रसिया retaliation में heavy air strike कर सकता है या missile मार सकता है और even though कि अगर ज्यादा जरूरत पड़ी और ज्यादा नुक्सान रसिया का होने लगा तो ये एक दो वो tactical nuclear weapons भी यूज कर सकता है इस वज़ा से ज्यादा जरूरी है कि इंडिया अपना stance के लिए रखे कि आप बिल्कुल भी इस तरह से किसी भी fight में nuclear weapons का यूज नहीं खरोगे ना तो रसिया ना तो उक्रेयन क्योंकि अगर इंडा future रसिया tactical weapon यूज कर लेता है इंडिया को मजबूरी में रसिया की निंदा करनी पड़ेगी और अब उनाइटे नेशन में voting होगे रहा होगी तो abstain and chill वाला system नहीं चलेगा वहाँ पे literally इंडिया को खड़े होकर जो इंडिया के representative होंगे उनाइटे नेशन में उनको रसिया की आलोचना करनी पड़ सकती ह इस वज़ा से इंडिया पहले ही clear कर रहा है कि आप किसी भी situation में radiological या nuclear weapons यूज नहीं करोगे ये unity के basic सिदान्स के against है फिलहाल के लिए यूकरियन ने deny कर दिया है कि कोई भी वो dirty bomb यूज नहीं करने जा रहा है रसिया के against लकि इंदा future देखा जाएगा कि क्या होता है क्यो ऐसे UK USA और France कोसिस कर रहे हैं इस सारी controversy और इस सारी problem को जल्दी से जल्दी खतम किया जाए dirty bomb वाले problem को क्योंकि ये उनके लिए भी problematic बन सकता है in the future ऐसी और वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को subscribe करें वीडियो को like करें मिलेंगे next वीडियो में जब तक के लिए ज जे की कैनल झाल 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 dimension करें वीडियो करी के लिए जब तक कि ऱूले करें मिलेंगे विल ख nerves का यहेँ तक किया ड्री है जीडियो करें वीडियो करें अटशài जैड आपसी औरा चें भंए़ जटक सारी क जूले कि में लिए पस्त्टिस और् जिया के लिए और भीजा करे